मनुष्य के जीवन का सबसे बड़ा दुर्भाग्य यही है कि उसके जीवन का 90% समय अर्थहीन व्यर्थ के कामों में नष्ट हो जाता है। अब तक तो कर ही लिया आपने, अब आपको सचेत हो जाना है, थोड़ा होशपूर्ण रहना है, होश बनाए रखना है। sakshi साधना शिविर का प्राण है होशपूर्ण जीवन। और ये होशपूर्ण जीवन जीने के विज्ञान का सार क्या है? स्वयं को कभी मत भूलना। चेतना का तीर स्वयं की ओर हर कार्य को करते समय बना रहे। सब कुछ भूल जाए लेकिन स्वयं को न भूलो। इसी को कहते हैं आत्मस्मरण, इसी को कहते हैं भगवान बुद्ध सम्यक स्मृति, उन्होंने कहा सम्मा सती, इसी को संत कबीर कहते हैं सुरति। और यही भ्रष्ट होते होते सुमिरन बन गया, और सुमिरन के नाम पर कोई राम राम जपने लगा, कोई कृष्ण कृष्ण जपने लगा। न राम का पता है, न कृष्ण का पता है, न अल्लाह का पता है, न अकबर का पता है, लेकिन जप रहे हैं। वो राम, रहीम, अल्लाह, अकबर, क्राइस्ट, ईसा, ये सब उस चेतना में संग्रहित हैं जो आपके भीतर है, जो आपके भीतर सक्रिय है, जीवन सक्रिय है, ऊर्जा, उसका जो मूल स्रोत है वो चेतना का बिंदु आपके भीतर, आप वही हैं और वही है sakshi. उसका होश रखना sakshi हो जाना है। तो जब आप स्वयं का होश रखने का अभ्यास शुरू करेंगे तो बहुत सारी चीज़ों का होश आपको आने लगेगा। उसका होश रखते रखते सबसे बड़ी घटना घटेगी, आप जाग जाएंगे जिंदगी में। जागो। सदगुरु का काम माला मंत्र देना नहीं है, विभूति बांटना नहीं है, झूठी सांत्वना देना नहीं है। सदगुरु का काम तुम्हें जगाने का है, जागने का विज्ञान तुम्हें दे रहा हूँ। और इस विज्ञान में आपको बड़ी सहायता मिलेगी जब आप जिस काम को कर रहे हो पूरी ऊर्जा उसी काम में लगा दोगे। जिस काम को कर रहे हो उस काम को करते समय पूरी ऊर्जा वहीं रहे। कि चेतना का तीर जब दो तरफा रहेगा तो ऊर्जा कहीं और नहीं जाएगी, सारी ऊर्जा आपको उपलब्ध रहेगी और आपके अनुभव में आएगा कि मेरी ऊर्जा खंडित नहीं है, मेरी सारी की सारी ऊर्जा उस काम में लगी है जो मैं कर रहा हूँ। और चेतना का दूसरा तीर मेरी तरफ है, स्वयं की तरफ। इसका मतलब उस काम को मैं होश पूर्वक कर रहा हूँ और उसके अलावा और किसी दूसरी चीज़ की तरफ मेरा ध्यान नहीं है। तब सारा होश आप मजबूर हो जाएंगे, आपका सारा होश उसी कृत्य में लग जाएगा, क्योंकि चेतना का दूसरा तीर अब कहीं जा ही नहीं सकेगा। यह तो आप पर एक आपकी तरफ रहेगा, दूसरा उस कार्य में रहेगा, तीसरी जगह जाएगा नहीं। और आप उस कार्य में डूबे हुए हैं तो सारी ऊर्जा उस कार्य को उपलब्ध होगी और वह कार्य होश पूर्वक होगा।